तो बचो फॉर्ट वीडियो जदा उसमें हमने 13 14 क्वेस्टिन किया था अभी यह फिप्ट वीडियो है इसमें हम आपको क्वेस्टिन नुबर 15 करवा रहा हूं 16 ओम वक्ष में करना है और 17 क्वेस्टिन आपको इसी वीडियो में कराएंगे कि फिर 44 और फॉर्टीफएब क्वेस्टिन ऑमवक में करना है 17 44 45 तीन आपके वनब होंगे जाप करोते हैं समझना को में कर वाके क्वेशन में लाइन के पार्ट स्च य एट लेक चापिल कम उड़ियों चाहिए सिक्सलेक Shh और इन्ट्रेस्ट और यहां रिड इंटर्रीस्ट वाई वाई को सद्री देनी सिक्स्टी थाउजंड पर एंव पर एंव प्राफिट आप्टर सबीड तुफ़ोटी वापस वह बात आगे प्राफिट बीफॉर इंट्रेस्ट आप्टर इसल्री प्राफिट में अगया माइस्व तोफटी है मैनेजर कमिशन फ़ाइब बात आफ में का रचिछ त्री स्टु किया इस बात को अप लोग समझना Benazora Commission धुशे फास्न नहीं बिटा Benazora से यसी एक तरह से Empos Additionally कि जोगा यह जो टोदेकामें गारोस ही ऑनेजर गामऺन गमीशेमेन की एक सब्योंकर तो दो बात है ब्रोफिट आप्टर सलरी और मैनेजर कमिशन तो मैंनेजर कमिशन से चार्ज-चार्ज होने की भ्याप dubstart अकाउंट माइगा तो मैं प्रॉफिट मों सबसे पेल हम बातकरें गे प्रोफिट एंड्रोस स आप सांट मैं प्रॉफिट एंड लोस अकाउंड बनेगा जिसमें हम लग बात करेंगे प्रॉफिट अप्टर सल्री प्रॉफिट अप्टर सल्री पहले तुस अप्टर को सेट करते हैं लोग आप्टर कितना 240 तुलेग 40,000 प्रॉफिट अप्टर सल्री टुफोर्टी संद आपको पिसले 14 में समझाए जब भी आप्टर आये तो उसको भी प्टर करना गत्र में से अलड़ी श्य करने करेंगे यह हुआलरी कि अ 350 . प्रॉफिट कि अब चन्री टूलेग क्वॉटी था फॉती ता अप्टर सब्सक्र अबंदा सम्झा मैंने सوق का भापर प्लस कर दिया तो profit बी फॉर सेलरी होगया अपका फीलेग हो गया एह अपका profit बी प्राइजर कमीशन पड़ा था वीफोर चार्जिंग और आप्टर चार्जिंग वह केस है क्वेशन में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं तुम्हें भी फॉर मानके चल रहा हूं मैंनेजर कमीशन के रेट इन नहीं बली प्रॉफिट का मौन कितना अपका ठीए कितनारी अब मैंनेजर कमीशन नकालूंगा थ्री लेका फॉप को फवाइजर कमीशन होग का वीफाइज है जो फॉइचनगरrare वैफ पिशन क्योंकि जो भी प्रॉफ्जय कंसीट्र होगा हो प्रॉफिट में सब्सक्राइब का प्रॉफिट भी फॉर इंट्रेशन भी फॉर सलरी तो प्रॉफिट भी फॉर इंट्रेश्ट अप्टर को मैंने भी फॉर में कन्वेट किया अब प्रॉफिट त्री लेक थी लेका फाइप सेंट फिप्टीन थाउजन नाउ नेट प्रॉफिट जो प्र 85,000 यह लिए हमने नेट प्रॉफिट टू लेक 85,000 अब इस नेट प्रॉफिट से में स्टार्ट करेंगे पी एंडल अप्रोप्रोप्रेशन अकॉंट प्रॉफिट अन्लोज अप्रोप्रोप्रेशन अकॉंट प्रॉफिट अन्लोज नेट प्रॉफिट टू लेक 85,000 तू लेक 85,000 तू इंट्रेस्ट उन कैपिटल तू इंट्रेस्ट उन कैपिटल फई परसेंट है एट लेका 5% 40,000 एट लेका 5% 40,000 शिक्स लेका 5% 30,000 ये इंट्रेस्ट उन कैपिटल 70,000 हो गया ये इंट्रेस्ट उन कैपिटल हो गया हमारा 70,000 नाव सेलरी पार्टनर सेलरी तू वाई 60,000 पर एदम वाई को मने सेलरी दिया 60,000 नेट प्रॉफिट का माउंट टू लेक 85,000 नेट प्रॉफिट का माउंट टू लेक 85,000 इंट्रेस्ट 70,000 सेलरी 60,000 70 प्लस 60, 130 हो गया, 70 प्लस 60, 130 तो यह आपके आप प्रॉफिट आगया 155, डिवीजेबल प्रॉफिट आगया हमारा 155 टू पार्टनर्स capital टू पार्टनर्स capital divisible profit है x और y x का ratio 3 by 5 और y का ratio 2 by 5 x का ratio 3 by 5 है y का ratio 2 by 5 155 का 3 by 5 करेंगे तो यह आग्या 93,000 155 का 2 by 5 करोगे यह आग्या आपका 62,000 यह हो गया हमारा question number 15 बस नया मेंटर यह था कि question में profit after salary था तो मिनने salary प्लस करके before salary में convert कर दिया दूसरी बात इस question में manager commission था तो manager commission profit का 5% 15,000 तो net profit आगे net profit को पी अडल appropriation में transfer करते हैं बाकि पुरा question normal हो गया इस question का एक alternative solution यह हम लोग चाहें तो इस question को पी अडल अकाउंट बना के करें क्योंकि manager commission चार्ज और ता चार्ज को पी अडल में चाहते शो करना चाहिए बट एक तरीका हो रहा है कि हम इसको ऐसा ना करें तो यह सारा working note यहां पर डिस्क्लोज कर सकते हो alternative solution यह सही कि यह जो सारी के calculation आप उसको यहां पर भी शो कर सकते हो एक बार इस question को आप पोज करके इस वीडियो को पोज करके आप पूरा question खुद करो फिर मैं आपको alternative solution समझा देता हूं alternative solution क्या है समझना कि प्रॉफिट आप्टर सेलरी था कि 240 तो मैंने सैलरी प्लस किया कि 60,000 कि प्रॉफिट बीफोर सेलरी थी लेक हो गया प्रॉफिट बीफोर सेलरी थी लेक हो कर ना मायनेश मैनेजर कमशन त्री लेका 5% मैनेजर कमिशन त्री लेका 5% फिप्टीन ताजांट मैनेजर कमिशन थी लेका 5% 15,000 तो नेट प्रफिट का मौंट ऑगया तू एटします कि प्रफिट ये आपका नेट प्रॉफिट टू-Ehatjan ये आगरिया नेट प्रॉफिट तो आपके पास और चेद्व क्या प्रफिट्लो फिरिय अग्रोंट करें मेनेजर कमिशन शो करके net profit को लेकि start करो यह सारी calculation आप यह भी बता सकते हो profit after salary salary plus क्या तो profit before salary होगया manager commission minus क्या 15 thousand profit net profit आगे समने नेट प्रोफिट समने question कर लिया बाकि सारा result is interest salary दिया divisible profit है divisible profit का ratio three to two कर दिया तो यह दोनों option है यह थहां पी अड़ अरकांड मोलत के मां जोगर ऑप फोिंघन को सब्सक्राइब आप लोग हंव करेंगे जयां सकते के मालग की तो सिंटिन में इंटेसले कापिडल और इंट्रेस्ट के मिर संख्रेक एंट्रेसले कमक्रेंट की रेट भी गीवन है और अमांब भी यह इंट्रेट अना केपिटल इंट्रेट विङवन है रेट वी गिवन आमांट भी विए तो जब मैं कोई स Danish नहीं है जो अब चुशम कि इसलिए को लेना दिना नहीं है तो होमबग में करेंगे फिर तैननमान 45 को होंडर्वे चरएंगे वस्तिपायव आपको homework में करना, यह सारे questions मैं आपको PDF में बेज रहा हूँ, homework के question number 16, question number 44, question number 45, यह तीन question आपको homework में करना होगा, सर आपको अभी 17 questions समझाएंगे इसी वीडियो में, हम बात करेंगे question number 17, सारे बच्चे 17 questions पढ़ो, अतुल और मेथुन पार्टनर है, ratio 3 to 2, बच्चों यह question पढ़ने से पहले हैं, इस question को एक बार आप लोग इस वीडियो को post करो, और आप खुद पूरा question करो, कहां कहां mistake आ रही हैं, वो अगर कोई mistake आ रही, कोई answer नहीं आ रहे हैं, तो वीडियो को वापस देखो, कहां गड़ बड़ी उसको साही करो, फिर आप लोग पढ़ोगे question number 17, यहां दखना 16 question, 44, 45, तीन question आपके home work में है, अब मैं बात करूँगा question number 17 की, अतुल मिथून पार्टनर है, question number 17, अतुल मिथून पार्टनर, capital question में given आपको, five leg और six leg, फिर हम बात करेंगे question में, loan, three leg, CR, और two leg, DR, यही पूरे question का main gamut है, loan, three leg, CR, CR का मतलब liabilities, CR liabilities होता है, DR का मतलब assets, तो CR यानि liabilities, यह पार्टनर से लोन है, मतलब firm ने पार्टनर से लोन ले रखा है, तो इस लोन पर आपको interest देना है, firm ने पार्टनर से लोन ले रखा है, यह लोन हमारी liabilities है, क्योंकि CR bilans है, तो इस लोन पर आपको interest देना है, और यह loan का लिखा, DR, DR का मतलब firm, DR का मतलब assets होता, तो firm ने loan दे रखा है, firm ने loan दे रखा है, इस पर interest आपको लेना होगा, यह loan liabilities है, इस loan पर interest देना है, यह loan हमारी assets है, इस पर में interest लेना होगा, बस यही manage question का, but interest on partners loan charge है, और charge के accounting का होती है, profit and loss account में के accounting होती है, profit and loss account में है, आगे हम बत करेंगे इस पर, interest on loan, 8% लिखा हुआ, दोनों type के loan पर, चाहिए loan लिया या loan दिया, दोनों पर interest के rate, 8% पर रहना हम लिखा हुआ है, आगे लिखा हुआ, interest on capital, interest on capital 10% पर रहना, interest on capital 10% पर रहना, next लिखा हुआ, interest on drawings, interest on drawings, दोनों की 5000, दोनों बंदों से interest on drawings, कितना लेना 5000 लेना, profit 228, profit 228, before about effect, profit 228, before about effect, इन सबका effect देने के पहले, profit का मुँ लिखा वा, 2,28,000, अब हम ये question करेंगे, पी अडल अपर रहना किया, सब से पहले, interest on loan, चार्ज होता है, चार्ज की accounting, profit loss account से करेंगे, हम लोग बात करेंगे, profit loss account से, profit and loss account, profit नॉर्मली दरगा 228, to interest on, is loan, interest on is loan, एका लोन है 3 लेक, ये लोन हमरे लिए लाइबिटीज है, मतलब हमने लोन ले रखा है, तो इस लोन पर interest देना है 3 लेक का 8%, 3 लेक का 8% interest आपको देना, loan ले रखा है, तो interest आपको देना है, next, ये loan assets है, मिथुन का जो loan है, ये loan हमरे लिए assets है, मतलब हमने loan दिया है, तो interest आपको लेना होगा, interest on loan, मिथुन को loan दे रखा हमने 2 लेक, 2 लेक का 8%, 16,000, 2 लेक का loan दिया हुआ है, तो interest लेंगे 8% के सबसे 16, total amount 244, total amount 244, minus 24, तो net profit, net profit 220, net profit 220, 2 लेक 20,000, अब profit के distribution के लिए आप बनाओगा, profit and loss, appropriation account, यह बन गया हमारा profit and loss, appropriation account, आपको question हमें सब पूरा format बना के करना है बिटा, बिना format के marks करते हैं, एक्जाम में, by profit and loss, net profit 220, by profit and loss, net profit 220, अब हम बात करेंगे, to interest on capital, to interest on capital, 5 लेक गा 10%, 50,000, मेथुन का, 6 लेक का 10%, 60,000, अतुल का, 5 लेक गा 10%, 50,000, मेथुन का 6 लेक का 10%, 60,000, टोटल इंट्रेस्ट होगया, 1 लेक 10,000, यह होगया हमारा interest on capital, इस के बाद हम बाथ करेंगे इंकम इंकम में करो इंकम में करो करो कि दोनों का अमौंण 55,000 दा रखा है जियो हो गया हमारा 10,000 इंtrest on villa income में इसको हमने CAD कर दिया कापिटल हो गया लोन हो गयार इंट्रेश्ट Andinations capital हो गया इंट्रेश्ट ग्रायंग्च होगया profit हो गया अब हम क्लोज करेंगे अ टोटल 330 के टाथल 30,000 तोटल टो लेक 30,000 तोटल और 22.000 माइनस इंट्रेश्ट माइनस इंट्रेश्ट टू थर्टी माइनस वन लेक तेन थाउजड तो प्रॉफिट का मुंट बच्रा वन ट्वेंटी प्रॉफिट का मुंट बच्रा वन ट्वेंटी यह डिवीजिबल प्रॉफिट यह डिवीजिबल प्रॉफिट दोनों पार्टनर अतुल और मिथुन अतुल और मिथुन रेश्यो इस question में given है question में जो इनका ratio given है 3 is to do ratio 3 is to 2 1,20,000 का 3 is to do 72,48 1,20,000 3 by 5 2 by 5 यह हो गया 72 or 48 बस ज्यान क्या लगाना है question में कि यह हमने partner से loan लिया हुआ CR balance का मतलब library loan लिया हुआ तो interest देना है यह loan DR balance DR balance का मतलब assets है मतलब हमने loan दिया हुआ है तो interest लेना है यह question एक बार इस वीडियो को post करें question आप खुद करो और फूर क्यों मिश्टे काया तो वीडियो को वापस देखो home work के तीन question आपको याद है Sunday 15 question कराएगा 16 homework दिया 17 Sunday कराएगा फिर आप लोग 44 question करोगे है और 45 question करोगे अगले वीडियो में मैं आपको partners capital account बढ़ाऊंगा partners capital account